और देखिए कि आज से लगभग 25 दिन पहले एक Gopalganj वन मैनेजमेंट ऐप का शुरुआत हुआ था, जिसका उद्घाटन Gopalganj के DM doctor Nawal Kishore Chaudhary ने दिया था। ये इसलिए किया गया था कि आम जनता को इससे राहत मिले, आम जनता को Gopalganj मुख्यालय नहीं आना पड़े, आसानी से वो अपनी समस्याओं को वहीं बैठे ऐप के माध्यम से यहाँ तक पहुँचा सके, उसके बाद उस मामले का समाधान किया जा सके, जिसमें म्युनिसिपल रिलेटेड था, एजुकेशन था, वाटर था, हेल्थ था, इलेक्ट्रिसिटी रिलेटेड था, पंचायत रिलेटेड था और अदर जो मामले हैं वो रिलेटेड था। यहाँ पर मामले आते हैं, देखिए किस तरह से जो है सुनवाई के लिए वो ऐप खोला जाता है और जो भी मामले यहाँ आते हैं उस मामलों को यहाँ से रिलेटेड जो ऑफिसर्स होते हैं, जो विभाग होता है, वहाँ पर भेज दिया जाता है। उसके बाद उस मामले की सुनवाई होती है। सुनवाई होने के बाद उसे अगर रिजॉल्व होने वाली जल्दी मामले होते हैं वो तुरंत रिजॉल्व कर दिए जाते हैं। जिन मामलों में ज़्यादा समय लगते हैं उसमें लिखा जाता है कि उसमें समय लग सकता है। जैसे रोड के मामले होते हैं, खासतौर से उसमें समय लगता है, उसका एक प्रक्रिया होता है, उस प्रक्रिया के तहत उसे ठीक किया जाना होता है, इसलिए उसमें लिखा जाता है कि उसमें समय लगेगा। बिजली के जो मामले होते हैं वो जल्द रिसॉल्व होने वाले मामले होते हैं, उसे तुरंत रिसॉल्व किया जाता है। ऐसे में आमजन से भी अपील है कि जो लोग कंप्लेंट्स डाल रहे हैं वो जेन्युइन कंप्लेंट्स डालें, इस तरह की कंप्लेंट्स को नहीं डालें जो फेक हो। कुछ लोग फेक कंप्लेंट्स भी डाल दे रहे हैं, हल्की सी छोटी सी समस्या है जो खुद कर सकते हो वैसी समस्या को भी डाल रहे हैं, उस तरह से परेशानियां हो रही हैं। कई फेक जो है वो भी कंप्लेंट्स लोगों के द्वारा डाला गया था, लेकिन लगातार जो है इस कंप्लेंट पर कार्य चल रहा है। टोटल अब तक 130 जो है एक्टिव कंप्लेंट्स हैं, 174 जो है आपके रिसॉल्व रिसीविंग जो आए हैं वो है, और जो 44 कंप्लेंट्स है वो रिसॉल्व हो चुके हैं। यानी लगातार इस ऐप के माध्यम से जो लोगों की समस्या है उसे दूर किया जा रहा है, उस पर सुनवाई चल रही है। लोगों से अपील है कि जो जेन्युइन कंप्लेंट्स है वो करें, उनकी ज़रूर सुनवाई होगी। ऐसे में इस ऐप को लेकर क्या कुछ Gopalganj के जिला पदाधिकारी dr. nawal kishore chaudhary के द्वारा बताया जा रहा है वो भी हम आपको सुना देते हैं।
हमने Gopalganj वन मैनेजमेंट एक ऐप लॉन्च किया था, जिसमें है कि विभिन्न विभाग की सुविधाओं को में यदि लोगों को कोई दिक्कत हो रही है तो उसके संबंध में वो कंप्लेन करेंगे, उनका जीपीएस लोकेशन भी उसमें रहेगा, साथ ही कंप्लेन के संबंध में डिटेल्स देंगे। तो उस डिटेल्स के आधार पे हमारे जो विभागीय पदाधिकारी हैं, कर्मी हैं, उस कंप्लेन को जाकर रिजॉल्व करेंगे और वो अपना फ़ोटो भी अपलोड करेंगे। इसमें मुख्यतः स्वास्थ्य विभाग, जिसमें कि लोगों की अनुपस्थिति की शिकायत रहती है या हमारा कोई सेक्शन हमारा प्रॉपरली काम नहीं कर रहा है, तो इसको लेकर के हमने दिया था। शिक्षा विभाग, जिसमें कि आम तौर पे शिक्षकों के अनुपस्थित होने की शिकायत रहती है, मिड डे मील में कोई शिकायत रहती है या कहीं पे कोई मनमानी हो रही है, कहीं कोई समस्या है उसकी शिकायत रहती है, उसके संबंध में था। पंचायती राज विभाग से खास करके नल जल है, नली गली है एवं पानी की समस्या की शिकायत रहती है, जिसमें कि उसके संबंध में रिजॉल्यूशन है। शिक्षा विभाग में हमने बताया, बिजली विभाग की समस्याएं रहती है कई बार कि आपकी बिजली कट गई है और कहीं ट्रांसफार्मर जल गया है तो जनरली उन्हें कॉल करना पड़ता है संबंधितों को, वो हमें अपडेट कर देंगे तो हमारे विभागीय अधिकारी देख रहे हैं ताकि शॉर्टेस्ट टाइम में उसको रिजॉल्व कर सकें। और उस प्लेटफॉर्म को मैं भी देख रहा हूँ। म्यूनिसिपल एरियाज़ में खास कर किसी प्रकार की समस्या हो, कचरा उठाने से लेकर के हो या सीवरेज की समस्या हो, इस प्रकार की समस्या को वो अपलोड कर सकते हैं ताकि हम लोग रिजॉल्व करें। इसमें सबसे बड़ा फ़ायदा हुआ है लोगों को कि उन्हें अब चिट्ठी लिखने की ज़रूरत नहीं है और हमारा रियल टाइम मॉनिटरिंग सिस्टम में हो रहा है, तो हम रियल टाइम में जा कर के इसको रिजॉल्व कर रहे हैं, तो उनका भी समय बच रहा है और हमारे स्तर से सुविधा बेहतर हो रही है। और इसमें जो सरकार की पहल है कि हम लोग मिनिमल टाइम में लोगों को मदद करें, तो इसका समाधान हो रहा है, इसे पूरा हो रहा है।
कितने कंप्लेंट्स सर आएंगे लगभग कितने रिजॉल्व हुए?
लगभग हमारे पास 250 से अधिक कंप्लेन आए हैं, जिसमें कि 179 कंप्लेन था जो फ्रिवलस कंप्लेन, जैसे कि कोई अपना फ़ोटो खींच के डाल दिए, कहीं कोई पानी जस्ट सिंपल है वो डाल दिए, वो थे। हो सकता है लोग टेस्टिंग मोड में इसको ले रहे हों कि क्या रिजोल्यूशन होता है। और रेस्ट कंप्लेन अभी करीब 25 के आसपास कंप्लेन है जो कि प्रोसेस में है, उसको हम लोग रिजॉल्व कर रहे हैं। और जो अन्य सभी कंप्लेन को हम लोग रिजॉल्व कर चुके हैं।
कि साफ तौर पर आपने Gopalganj के जिला पदाधिकारी dr. nawal kishore chaudhary को भी सुन लिया कि किस तरह से आम जन की सुविधाओं के लिए ये ऐप का उद्घाटन किया गया था और लोग लगातार इस पर कंप्लेन भी कर रहे हैं, उनकी सुनवाइयाँ भी हो रही हैं। अगर आपके आसपास क्षेत्रों में भी अगर इस तरह की समस्या हो, बिजली संबंधित हो या वाटर लॉगिंग संबंधित हो या फिर हेल्थ डिपार्टमेंट का हो या फिर अन्य जो भी इस ऐप में शामिल है वैसी समस्या हो तो आप कंप्लेन कर सकते हैं। वहाँ आपको लाइव जाना होगा, वहाँ से फ़ोटो क्लिक करना होगा, उसके बाद अपनी डिटेल के साथ मोबाइल नंबर और एड्रेस के साथ आपको कंप्लेन करना होगा। आपको मैसेज आएगा, ज़रूर ही आपके मामले को सुनवाई होगी। जिस मामले में देर हो सकते हैं उस मामले में आपको रिसॉल्व करने के लिए एक समय सीमा दिया जाएगा, उसके बाद आपके मामले को जो है समय सीमा पर सॉल्व कर दिया जाएगा। ऐसे में यह ऐप इसलिए बनाया गया कि आपको Gopalganj ज़िला यानी दूर दूर से मुख्यालय में आवेदन लेकर नहीं आना पड़े, आप वहीं से अपनी कंप्लेन को कर सकें।